So hello guys, welcome back to my another video. मेरा नाम है रोहन एंड आप देख रहे हो Techy R. एंड गाइस आज थोड़ा सा तबीयत खराब है, बट दिक्कत वाली कोई बात नहीं है, बस आवाज़ के साथ कोऑपरेट कर लेना, वीडियो में हम एनर्जी कम नहीं होने देंगे। सो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं oppo के एक नए smartphone के बारे में जो कि बहुत ही जल्द India में आने वाला है। दस हज़ार रुपये के प्राइस सेगमेंट में गाइस ये फ़ोन आने वाला है। आने क्या वाला है मतलब समझो आ ही गया है, बस दरवाजे पर ही खड़ा है। अब आपको ये दरवाज़ा खोलना है या नहीं, आपको आज की इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। गाइज हम बात करने वाले हैं oppo A16k के बारे में। ये फ़ोन गाइज बाकी काफ़ी कंट्रीज़ में ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है, बट अब बहुत ही जल्दी India में भी आने वाला है। More than in a week ये आपको India में देखने को मिल जाएगा। ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों जगहों पर आपको ये फ़ोन देखने को मिल जाएगा। सो, क्या होने वाली है इस फ़ोन की सारी specification, प्राइसिंग मैंने आपको जैसे बता ही दी है कि दस हज़ार की प्राइस रेंज में आपको ये फ़ोन देखने को मिल सकता है, मतलब नौ हज़ार से दस हज़ार के बीच बीच ही आपको ये फ़ोन देखने को मिलेगा। सो, इसकी सारी specification, लॉन्चिंग, सारी चीज़ों पर आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। सो, जल्दी से गाइस वीडियो को कर लेते हैं शुरू, और आप भी अगर चैनल पर नए आए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके उस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर लो, ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। सो, शुरू करते हैं। सो गाइस शुरू कर लेते हैं डिजाइन एंड बिल्ड से। सो गाइस डिजाइन आप लोगों के सामने है। वैसे फोन का नाम A16k है, बट ये मुझे लाइटर वर्जन लग रहा है यहाँ पर A15 का, बिकॉज गाइस यहाँ पर आपको डिजाइन पूरा का पूरा A15 वाला ही देखने को मिलता है। बस वहां पर आपको बैक साइड पर ट्रिपल कैमरास थे, यहाँ पर आपको सिंगल कैमरा दिया गया है। एंड A15 में आपको फिंगरप्रिंट मिलता था बैक साइड पर, एंड यहाँ पर आपको प्लेन बैक देखने को मिलती है, यानी कि इस फोन में आपको फिंगरप्रिंट नहीं दिया गया है। फिंगरप्रिंट इस फोन में नहीं दिया गया है, बट यहाँ पर आपको फेस अनलॉक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बाकी प्लास्टिक की बैक है, प्लास्टिक का फ्रेम है, फ्रंट साइड पर आपको ग्लास प्रोटेक्शन मिल जाएगी। गाइस बात करें फोन की वेट एंड थिकनेस की, सो 175 ग्राम का आपको वेट देखने को मिल जाएगा एंड 7.85 mm की यहाँ पर आपको थिकनेस देखने को मिल जाएगी। सो गाइस फोन काफी लाइट वेट एंड स्लिम रहने वाला है। फ्रंट साइड पर गाइस आपको वाटर ड्रॉप नोच देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपको टाइप सी नहीं दिया गया है, यहाँ पर गाइस आपको V8 वाला चार्जिंग पोर्ट दिया गया है। सिंगल स्पीकर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा एंड 3.5 mm हेडफोन जैक भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। सो गाइज यहाँ पर बिल्ड की अगर हम बात करें सो ज़्यादा कुछ खास नहीं है, जैसे कि यहाँ पर हमें इस प्राइस सेगमेंट में बिल्ड देखने को मिलती है वैसी ही है। एंड डिज़ाइन फ़ोन का गाइज अच्छा है, स्लिम है, लाइट वेट है, इसमें और भी कलर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। So guys design and build से आपको कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होने वाली है, फ़ोन देखने में अच्छा लगता है। बात कर लेते हैं गाइज अब इसकी डिस्प्ले की। सो गाइज यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी 6.52 इंचेस की एक एच डी प्लस वाली डिस्प्ले। आईपीएस पैनल के साथ गाइज ये डिस्प्ले आने वाली है। फुल एचडी यहाँ पर आपको नहीं मिलेगी, एच डी प्लस का ही सपोर्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है। एलसीडी डिस्प्ले गाइज ये रहेगी, एक मतलब कि एक नॉर्मल से आपको यहाँ पर डिस्प्ले मिलने वाली है, कोई हायर रिफ्रेश रेट यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। नॉर्मल गाइज सिक्सटी हर्ट्ज का ही रिफ्रेश रेट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। सो डिस्प्ले के बारे में गाइज बताने वाला ज़्यादा कुछ है नहीं, जस्ट एक सिक्स पॉइंट फाइव टू इंचेस की एच डी प्लस वाली डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी आईपीएस एलसीडी पैनल के साथ में।
आगे बढ़ते हैं गाइज एंड बात कर लेते हैं अब इसके कैमरास की। सो गाइज यहाँ पर आपको फ्रंट साइड पर 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा वाटर ड्रॉप नोच के साथ में। एंड बैक साइड पर गाइज यहाँ पर आपको 13 मेगापिक्सल का मेन कैमरा दिया गया है। सिंगल कैमरा ही गाइज बैक साइड पर रहेगा एंड सिंगल कैमरा ही फ्रंट साइड पर आपको मिलने वाला है। 5 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा फ्रंट के लिए एंड 13 मेगापिक्सल का बैक कैमरा बैक साइड पर आपको देखने को मिल जाएगा। सो गाइज अब बात कर लेते हैं इसकी बैटरी एंड चार्जिंग की। सो यहाँ पर आपको मिलने वाली है 4230 mAh की बैटरी, जिसे आप चार्ज कर पाओगे अपने 10 वॉट के चार्जर के साथ में। एंड ये 10 वॉट का चार्जर आपको बॉक्स में ही देखने को मिल जाएगा। सो गाइज बैटरी भी यहाँ पर कुछ ज़्यादा खास नहीं है, उसके अलावा जो चार्जिंग स्पीड है वो भी आपको 10 वॉट की ही देखने को मिलती है। सो 10 वॉट के चार्जर के साथ में आपको इस बैटरी को चार्ज करना पड़ेगा, यानी कि गाइज यहाँ पर आपको ढाई से तीन घंटे आराम से लग सकते हैं इस बैटरी को चार्ज करने के लिए। अगर यहाँ पर बैटरी का साइज़ और बढ़ाया जाता फिर आपको चार्जिंग के टाइम में और दिक्कत आने वाली थी। सो यहाँ पर गाइज आपको बैटरी साइज डिसेंट सा देखने को मिल जाता है। जो Oppo A15 है वहाँ पर भी आपको सेम यही बैटरी साइज देखने को मिलता है, यही चार्जिंग स्पीड देखने को मिलती है। एंड उस फोन का बैटरी बैकअप गाइज आपको अच्छा मिल जाता है, एक दिन का बैटरी बैकअप आपको देखने को मिल जाता है। सो I don't think कि यहाँ पर आपको बैटरी से कोई ज़्यादा दिक्कत होगी, हालांकि बैटरी काफ़ी कम है, अगर आप हैवी यूज़र हो तो आपको दो बार भी चार्ज करना पड़ सकता है, बट वहाँ पर भी आपको चार्जिंग स्पीड कुछ खास देखने को नहीं मिलती है। सो बैटरी एंड चार्जिंग से ज़रूर से आप डिसअपॉइंट हो सकते हो। आगे बढ़ते हैं गाइस एंड बात कर लेते हैं अब इस फोन के प्रोसेसर के बारे में। सो गाइस यहाँ पर आपको मिलने वाला है MediaTek Helio G35 का प्रोसेसर 10,000 के बजट की रेंज में। प्रोसेसर G35 की बात करूंगा सो ये आपको 12 nm पर देखने को मिलता है। कोर्स की बात कर लें सो ये आपको ऑक्टा कोर के साथ देखने को मिलता है, जहां पर गाइस आपको आठ कोर मिलते हैं 2.3 गीगाहर्ट्ज़ वाले, जो कि गाइस बेस्ड होंगे आपके कोर्टेक्स A53 के ऊपर। आठों के आठ कोर यहाँ पर आपको कोर्टेक्स A53 वाले देखने को मिलते हैं। सो गाइस यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस डिसेंट सी देखने को मिलती है। गेमिंग के लिए मैं आपको ये फ़ोन सजेस्ट नहीं कर सकता। बाकी आपके जो डेली टास्क होते हैं, जो भी आपके नॉर्मल कोई काम होता है, वो आप इस फ़ोन में इजीली कर पाओगे। बाकी अगर आपकी कोई ज़्यादा हैवी यूजेज है तो उसके लिए मैं आपको ये फ़ोन रेकमेंड नहीं करूंगा। ये प्रोसेसर मैं उस चीज़ के लिए आपको रेकमेंड नहीं करूंगा। एंड्रॉइड 11 पर आपको ये फ़ोन देखने को मिल जाएगा। एंड गाइज इसमें आपको जो ऑपरेटिंग सिस्टम मिलता है वो मिलता है कलर OS 11.1 वाला। उसके अलावा गाइस बात कर लेते हैं प्राइसिंग एंड वेरिएंट की। सो इसमें गाइस आपको एक सिंगल वेरिएंट ही देखने को मिलने वाला है। अभी तक एक ही वेरिएंट की यहाँ पर बात की गई है, three G B RAM and thirty two G B internal memory के साथ में, जिसकी गाइस प्राइसिंग रहने वाली है नौ हज़ार से लेके दस हज़ार तक की रेंज में। होपफुली गाइज नौ हज़ार भी छोड़ ही दो, नाइन्टी फाइव हंड्रेड से लेके आपको टेन थाउजेंड तक की रेंज में ये फ़ोन देखने को मिल सकता है। बिकॉज एक इसका रीज़न ये भी है कि गाइज जो oppo का A15 है three G B and thirty two G B वाला वेरिएंट, वो भी आज की डेट में ग्यारह हज़ार रुपये की रेंज में देखने को मिलता है। एंड सेम एज यही फ़ोन आपको वो देखने को मिलता है। बस यहाँ पर फ़र्क है गाइज एक प्रोसेसर का, जो A15 है वहाँ पर आपको गाइज मिलता है P35 and यहाँ पर आपको मिलता है G35 and उसमें आपको ट्रिपल कैमरा मिलता है, इसमें आपको सिंगल कैमरा मिलता है। सो ज़्यादा से ज़्यादा गाइज हज़ार या पंद्रह सौ तक का फ़र्क हो सकता है। सो आपको नाइन्टी फाइव हंड्रेड या फिर टेन थाउजेंड तक की रेंज में इंडिया में देखने को मिल सकता है। एंड इस प्राइस पॉइंट पर मैं आपको ये फ़ोन बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करता।
गाइज जो तो मेरे पुराने व्यूअर्स हैं उन्हें पता होगा कि मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बात की थी टॉप फाइव स्मार्टफोन्स अंडर टेन के, यानी कि दस हज़ार के अंदर आपको जो टॉप फाइव स्मार्टफोन्स देखने को मिलते हैं। आज से गाइज लगभग छः सात महीने पहले मैंने वो वीडियो बनाई थी, अगर आप लोगों ने नहीं देखी डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा, ज़रूर से जाके चेकआउट करना। एंड गाइज वो छः सात महीने पुराने फ़ोन्स भी अगर मैं इस फ़ोन के साथ कंपेयर करता हूँ तो गाइज ये फ़ोन उन फ़ोन्स के कहीं करीब भी खड़ा नहीं होता, उनके सामने तो क्या उनके करीब भी ये फ़ोन कहीं पर भी खड़ा नहीं होता। सो गाइज यहाँ से आप एस्टिमेट लगा सकते हो कि दस हज़ार की प्राइस रेंज में आपको oppo क्या-क्या चीज़ें ऑफर करता है। हालांकि फ़ोन उतना भी बुरा नहीं है, बट फिर भी गाइज कंपटीशन को देखते हुए यहाँ पर कंपटीशन की टक्कर वाला काम नहीं किया गया है। इसके कंपटीशन में आपको इससे बेटर बेटर चीज़ें और देखने को मिल जाती हैं। ज़्यादा दूर नहीं जाते, रियलमी की बात कर लेते हैं गाइज। सो रियलमी का जो सी इलेवन आता है नौ हज़ार की रेंज में चार जी बी चौंसठ जी बी रैम के साथ में, वो भी गाइज इससे बेटर आपको देखने को मिल जाता है। चाहे बात करें हम बैटरी के अकॉर्डिंगली, प्रोसेसर दोनों में आपको सेम देखने को मिलता है। उसके बाद गाइज ये फोन आता है three G B and thirty two G B के साथ, जबकि सी इलेवन आता है four G B and sixty four G B के साथ नौ हज़ार रुपये की प्राइसिंग में। सो, वो आई थिंक आपको ज़्यादा बेटर रह जाएगा। अगर तो गाइज आप एक फ़ोन ढूंढ रहे हो अपनी फैमिली के लिए, जैसे कि अगर किसी को फ़ोन आपको वैसे गिफ्ट करना है, लुक काफ़ी बेटर देखने को मिल जाती है, फ़ोन काफ़ी स्लिम एंड लाइट वेट यहाँ पर आपको फील होता है। एंड ये oppo वीवो जो हैं ये अपने लुक पर काफ़ी काम करते हैं एंड देखने में फ़ोन गाइज इनके अच्छे ही होते हैं। सो, उनके लिए आप ये फ़ोन प्रेफर कर सकते हो। बट अगर आप अपने लिए एक टीनेजर आप ये फ़ोन यूज़ करना चाहते हो, सो मैं आपको ये फ़ोन सजेस्ट नहीं कर सकता। आप इसके अलावा और भी फ़ोन्स काफ़ी देख सकते हो। अगर आप डिटेल वीडियो चाहते हो कि आपको टेन थाउजेंड की रेंज में और कौन-कौन से फ़ोन अच्छे देखने को मिलते हैं आज की डेट में, सो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता सकते हो, आपको एक अलग से वीडियो देखने को मिल जाएगी। बाकी गाइस जो oppo के अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के फंक्शंस हैं वो भी आपको काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। मैंने भी काफ़ी टाइम से oppo का फ़ोन यूज़ किया है, सो उसमें ऐसे आपको कोई ब्लोटवेयर्स, कोई एड्स वगैरह ज़्यादा देखने को नहीं मिलती हैं। ब्लोटवेयर्स होते हैं बट आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। बाकी इसके फीचर्स अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के काफ़ी अच्छे हैं। सो आप लोगों की इस फोन के बारे में क्या राय है कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताकर जाना। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड मैं मिलता हूँ आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में।